असलाम लीकुम फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मित करती हूं कि टिक ठाक होंगे आज मैं आपके लिए फिर एक ट्रेंडी से बोट नेक डिजाइन के साथ हैड़ी हूँ तो चले स्टार्ट करते हैं इसकी मेयरिंग यह देखें हैं हमने इसकी चुड़ाई नेकी लेनी है 3. पाइव इंचिस 3.5 इंचिस चुड़ाई लेंगे नेकी और नमबाई जैसे के हम बोट नेकी लेते होते हैं 4 इंचिस उसके बाद एक बॉक्स बनाएंगे यहां से जो हमने 3.5 इंचिस पर निशान लगाया था वहां से नीचे 4 इंच तक लिए जाएंगे इस तरह एक बॉ नेकी शेप ट्रा करदें में इस तरह हलका सा करफ देते हुए उसके बाद यहां पर 0.75 इंचिस पर एक निशान लगाएंगे और फिर यहां से नीचे 3 इंच पर मार करेंगे और जो हमने 0.75 पर निशान लगाया है उसको और 3 इंच की निशान को मिला देंगे इस तरह तक से बनागे अब यहां से नीचे तक हमने 12.5 इंचिस तक लेनी है लेंद टोटल नेकी लेंद चुलेनी है और यहां पर में 12.5 इंचिस ले रही है उसके बाद यहां पर 0.5 इंचिस पर मार करेंगे और यहां से टोटल 0.5 इंचिस पर मार क लगाते जाएंगे यहां पर यहा से भी टोटल 0.5 इस तरह रखके 0.75 पे यू राउंड में निशान लगा लेंगे और मार्किंग कर लेंगे उसके बाद इन मार्क्स के साथ साथ हम एक और मार्क लगाएंगे 0.75 इंचिस पर और निशान लगाएंगे इसके साथ एक और निशान हम 0.75 पे इसी तरह सीम यहां पर 0.75 पे लगाएंगे एक डबल निशान इस तरह अब इसके कटिंग कर लेंगे नीचे तक की निशान लगाएंगे पर इसके कटिंग कर लेंगे यह देखें यह सारे निशान जो मैंने हाईलाइट्स कर दी हैं अब यहां से हम इसके कटिंग स्टार्ट करेंगे यहां से कि अदिनके बाद बैसिकलिए हमारे पास तू टाइप्स के नेक जो हैं वह जो यह जो बाहरा हमने की ती ये नेक होगा है ये नेक हमने शेट की कपड़े पर पेस्ट करना है जो जहां पे हमने नेक बनानी है वहां पेस्ट करेंगे उसके बाद यह नेक जो है इसको हम इस तरह सेंटर से करेंगे और दोनों पार्ट्स को सेपरेट कर देंगे इस तरह और इसको हम एक और कंट्रासिंग कपड़े के ओपर पेस्ट करेंगे और इसके ओपर डिजाइनिंग करके इस नेक को अड़ेस्ट करेंगे यह देखिए दोनों पीस हमारे का सेपरेट हो गए अब इन दोनों पीसे को हम एक कंट्रासिंग कपड़े को पेस्ट करेंगे और पिर बाद में सबसे पहले यह भी आंगेुश कर लेंगे, उसमें पिर में स्नैक को रडिजास्ट करेंगे अपत्री संञेल योग्री मुंके कर देंगे घाने मीडिनों इसे तरहां तक में जाने के लिए तेयारे में विदतर बोट लिए में जानी के लिए। इसको इस तरह से नीचे रखना है और थोड़ा सा पेस्टिंग का इससा दबाते हुए हमने सिर्फ इस वाले पोर्शन पर पाइपिन निका लेनी है इसके बाद ये डोरियां देखें इन्फूमेंट इस स्लाई लगा लिए अब इस स्लाई को दबाते हुए है इनको हमने थुड़ा सा पानी लगा कर शेटेनी है गुलाई की रस के मेंद से क्याद्व से इसको पाइपिन निकाल इसको रखेंगे और नेक क यह वलापोर्चंद इसको ट्रेस कर लेंगे और यहां से ठ्रेस करलेंगे है किक अफ्रा कर लगाकर यहां पे श्लाइ लगा जूळा की स्कूल डिपताल टर्ण करके यहसे ृशकक खलक कीई मैंने जिन वी बनाया थे इस पर मैंने कप्डा लगा लगा लिया भूम अब आधना नmam और यहां से यहां तक स्लाई लगाएंगे दूसरी सेट के नेक भी रखेंगे यहां से यहां स्लाई लगाने के बाद इसको टांड कर देंगे इसकी मसे सेट करने के बाद इस तरह से हमने लूप सुपर रखनी है और यहां पे स्लाई लगा देंगे और दोनों तरफ हमने इसी तरह लूप सेट करके रख लेनी है और अपर अंदर वाले नियुक प्रक्षाओ करना झारना करते हैं ब्रड़ करें चुर्द नियुक्त आए लिससे पर इसके इसके उपर ऋपर खाया जो आपके मने रसावल चाई लिदांना करें इस तरह पर बीटिफल सनेक हमारा डाड़ी होगा अगर आपको पसंद आए तो प्लीज इस फीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा अपनी फ्रेज़ फैमली के साथ उम्हें चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा झाल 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 झा